हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है और ये समाजशास्त्र की एमसीक्यू सीरीज है। और जैसा कि आप सभी को पता है कि इस समय हम लोग इस एमसीक्यू सीरीज़ में इग्नू के बुक से जो क्वेश्चन बन सकते हैं उनको मैं पढ़ के क्वेश्चन को बना के और तब जाके हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो ये मैं दावे से कह सकती हूँ कि ये क्वेश्चन जो है अपने आप में यूनिक क्वेश्चन है। हालांकि ये sociology के ही क्वेश्चन है, लेकिन ये आप लोगों को दूसरी कॉम्पिटिटिव बुक्स जो मार्केट में मिलती हैं उनमें नहीं मिलेगी, क्योंकि ये इग्नू की किताबों को पढ़ के और मैं अपने तरीके से खुद क्वेश्चन को बना रही हूँ। ये क्वेश्चन जो है कुछ तो कॉन्सेप्चुअल बेस्ड हैं, कुछ फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है। इनमें आप लोगों को कई सारी किताबों के नाम आप लोगों को देखने को मिलेंगे कि आखिर में इन किताबों को किसने लिखा है या किस विचारक से संबंधित है। ये किताबें जो हैं वो वही किताबें हैं जो कि इग्नू के जो कंटेंट तैयार किए गए हैं इन्हीं किताबों की सहायता से किए गए हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, एक एक क्वेश्चन को हम लोग समझेंगे और इसको आप लोग पहले अपने मन में खुद डिसाइड कर लीजिएगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो सकता है। बाद में हम लोग इसका करेक्ट आंसर देखेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। पहला ऑप्शन है कि संयुक्त परिवार कृषि अर्थव्यवस्था से जुड़ी ग्रामीण भारत की एक संस्था है। दूसरा ऑप्शन है शहरीकरण और पृथक नाभिक गृहस्थी जो न्यूक्लियर फैमिली होती है के बीच कोई सहसंबंध नहीं है। तीसरा ऑप्शन है कि शहरीकरण और धार्मिक निरपेक्षीकरण के बीच प्रत्यक्ष सहसंबंध है। अगला ऑप्शन है कि शहरी क्षेत्रों में जाति और व्यवसाय के बीच परंपरागत सहसंबंध का ह्रास हुआ है, अर्थात कमी आई है। इसका आंसर करेक्ट क्या है ये आप लोग खुद बताइएगा। अगला प्रश्न है कि एड्रियन मेयर, इनका नाम आप लोगों ने सुना होगा, एड्रियन मेयर ने कहाँ पर नगर पालिका चुनाव का अध्ययन किया था? ये आप लोगों को बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन मैं इतने सारे एमसीक्यूज बुक को देखी हूँ, लेकिन वहाँ पे कहीं पे भी इस टाइप का क्वेश्चन देखने को नहीं मिला है। यहाँ पे आ, कुछ आ, कई सारे फैक्ट्स निकलते हैं। पहले तो कि कहाँ पे इन्होंने अध्ययन किया था, किस राज्य में किया था, तो ये दोनों फैक्ट यहाँ से निकल के आता है। दूसरा यहाँ पे मैटर ये है कि एड्रियन मेयर ने नगर पालिका के चुनाव पे भी अध्ययन किया था, ये भी एक फैक्ट निकल के आता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है आप लोग सोच के रखिए, अभी हम लोग इसी लेक्चर में लास्ट में डिस्कस करेंगे।
अगला प्रश्न है कि अर्बन sociology इन इंडिया किसकी कृति है? तो ये एक फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट बुक है जो कि आप लोगों को ज़रूर पता होना चाहिए। तो अर्बन sociology इन इंडिया जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? यहाँ पे आप लोगों को तीन ऑप्शन दिख रहा है, M S A Rao, Irawati Karve, S C Dubey, M N Srinivas. अगला क्वेश्चन है कि भारत में शहरी जनसंख्या की बढ़त या घटत, अर्थात बढ़ना या घटना, इसमें क्या रुख रहा है? भारत में शहरी जनसंख्या बढ़ी है या फिर घटी है, तो इसका क्या रुख रहा है? नियमित वृद्धि, प्रति सॉरी प्रगतिरोध की स्थिति, उपयुक्त दोनों और उपयुक्त में से दो कोई नहीं। तो इसमें से क्या करेक्ट आंसर है ये आप लोग अपना सोच के रखिए। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, भारत में शहरीकरण की स्थानिक विशेषता क्या है? यहाँ पे आप लोगों को फिल करना है। तो स्वरूप में स्थानीयकृत रही है, स्वरूप में संतुलित रही है, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं, या उपयुक्त में से दोनों ही है। अगला प्रश्न है कि डायनेमिक्स ऑफ रूरल सोसाइटी किसकी कृति है, अर्थात ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है। ये भी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। तो इसके थिंकर्स के नाम है एम एन श्रीनिवास, रामकृष्ण मुखर्जी, राधा कमल मुखर्जी, एस सी दुबे। इनमें से कौन है, किसने ये बुक लिखी है, dynamics of a rural society. अगला प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ये कोट मैंने कहीं भी नहीं देखा है जो कि इग्नू के बुक में दिया हुआ है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। यह किसका कथन है कि जाति अपने भीतर वर्ग तत्व समाहित किए हुए है तथा वर्ग की अपनी इस सांस्कृतिक अर्थात जाति विषयक जीवन रीति है, अतः विश्लेषण के लिए भी दोनों प्रणालियों को आसानी से अलग नहीं किया जा सकता है। वर्ग और जाति को हम अलग-अलग नहीं समझ सकते हैं। तो ये कथन जो है वो किस विचारक के द्वारा, किस थिंकर के द्वारा कहा गया है, यहाँ पे आप लोगों को नाम दिख सकता है K L Sharma, D N Majumdar, G S Ghurye, M N Srinivas. तो यहाँ पे आप लोगों को खुद सोचना है कि करेक्ट आंसर कौन सा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, इंट्रोड्यूसिंग एशियन सोसाइटीज़। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। और ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? बृजराज चौहान, आंद्रे बेते, राधा कमल मुखर्जी या फिर एस सी दुबे के साथ। तो आप लोग सोच के रखिए। अगला प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये भी कथन हम लोग कहीं भी जो कॉम्पिटिटिव बुक है शायद मैंने कहीं नहीं देखा अब तक। मैंने जितना कोट पढ़ा है, जितना कथन मैंने पढ़ा है, इस कथन को मैंने कहीं नहीं देखा है, जो कि मैंने इग्नू के बुक से उठाया है। तो यह कथन किसका है कि ये क्वेश्चन मैंने बनाया है कि दक्षिण भारत में एक परिवार विवाह संबंध द्वारा पहले से विद्यमान संबंधों को और भी सशक्त बनाता है। आप सभी को पता है कि जो दक्षिण विवाह में शादियां होती हैं, जो विवाह होते हैं तो वो रिलेशंस में ही होते हैं। ये आप सभी को पता है कि जो मामा के साइड का रिलेशंस होता है या बुआ के साइड का रिलेशंस होता है, उनमें शादियां होती हैं। जबकि उत्तर भारत में एक परिवार एक बिल्कुल अलग समूह के लोगों के साथ संबंध स्थापित करता है। वन मिनट, एक मिनट, ये समटाइम्स मिस्टेक हो जाती है। हाँ, तो जबकि उत्तर भारत में एक परिवार एक बिल्कुल अलग समूह के साथ लोगों के साथ संबंध स्थापित करता है जिनके साथ वह पहले जुड़ा हुआ नहीं था। तो ये कथन आखिर में किसके द्वारा कहा गया है, जो कि विवाह संबंधों पे है कि दक्षिण भारत में जो है वो रिश्तेदारी में ही शादियां होती हैं, तो जो पहले से संबंध बने हुए रहते हैं उनको और सशक्त बनाता है। और उत्तर भारत में जो है वो एक ऐसा समूह से संबंध बनाते हैं जिनको हम पहले से कभी नहीं जानते थे। तो ये कथन किसके द्वारा कहा गया है? आंद्रे बेते, एम एन श्रीनिवास, मैंडलबाम, इरावती कर्वे। ये आप लोग खुद सोच के रखिए कि ये कथन किससे संबंधित हो सकता है। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। वन मिनट, ये बार बार आ जा रहा है क्यों? आ, एक मिनट। हम्म अगला प्रश्न है कि भारत में परिवार की संयुक्तता की विशेषता क्या है? तो यहाँ पे भारत में परिवार की जो आ, आ, संयुक्तता की अर्थात जो ज्वाइंट फैमिली होती है उसकी विशेषता क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, संपत्ति में सहभागिता, सहनिवास, सहभोजिता या फिर उपयुक्त सभी। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन तो बहुत ही ज़्यादा इजी है, ये आप लोगों को पता भी है। ठीक है, इस हम लोग क्वेश्चन को अब स्टार्टिंग से देखते हैं और उसके बाद से हम लोग डिस्कस करते हैं कि करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा है। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ये पूछा जा रहा है। संयुक्त परिवार कृषि अर्थव्यवस्था से जुड़ी ग्रामीण भारत की एक संस्था है। क्या ये कथन सही है? ये आप लोग खुद सोच के बताइए। संयुक्त परिवार जो है वो कृषि अर्थव्यवस्था से जुड़ी ग्रामीण भारत की एक संस्था है। ये कथन अपने आप में सही नहीं है, क्योंकि ये हम ज़रूरी नहीं है कि जो संयुक्त परिवार हो वो कृषि अर्थव्यवस्था से जुड़ी हुई ग्रामीण भारत में ही हो, तो ये कथन जो है वो एक सही कथन नहीं माना जाएगा।
अगला ऑप्शन है कि शहरीकरण और पृथक नाभिक गृहस्थी के बीच कोई सहसंबंध नहीं है। तो ये कथन अगर हम देखें तो शहरीकरण और पृथक नाभिक गृहस्थी जो है अर्थात न्यूक्लियर फैमिली है, शहरीकरण की वजह से ही सिर्फ न्यूक्लियर फैमिली हो रही है ऐसा हम नहीं कह सकते हैं। तो ये कथन जो है अपने आप में करेक्ट है। वहीं पे इसमें एक कथन और हमको ज़्यादा अप्रोप्रिएट दिखता है जो कि ये है कि शहरी क्षेत्रों में जाति और व्यवसाय के बीच परंपरागत सहसंबंध का ह्रास हुआ है। तो यहाँ पे आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा कि जो शहरी क्षेत्र हैं इसमें जाति और व्यवसाय से जो संबंधित परंपरागत सहसंबंध है उसका ह्रास हुआ है, अर्थात कमी देखने में आई है। तो अगर मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर की बात करें तो ये हमें घ दिखता है। हालांकि ख जो है ये भी अपने आप में करेक्ट आंसर है। तो इसमें ख और घ ये दोनों ऑप्शन आप लोगों को करेक्ट दिखता है, ये दोनों कथन सही है। अगला प्रश्न है कि एड्रियन मेयर ने कहाँ पर नगर पालिका चुनाव का अध्ययन किया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो क है, देवास एमपी में एड्रियन मेयर ने नगर पालिका चुनाव का अध्ययन किया था। यहाँ पे ना तो वो आगरा के उत्तर प्रदेश में के आगरा में किया था, ना राजस्थान के कोटा में किया था और ना ही गुजरात के अहमदाबाद में। तो ये आप लोगों को याद रखना है, देवास एमपी से नाम जुड़ा हुआ है एड्रियन मेयर का। ओके, अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, अर्बन sociology इन इंडिया किसकी कृति है? तो ये बुक है एम एस ए राव की। उम्मीद है कि आप लोगों को भी करेक्ट आंसर पता रहा होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में शहरी जनसंख्या की बढ़त या घटत में क्या रुख रहा है? तो ये हम सभी को पता है कि भारत में शहरी जनसंख्या जो है उसमें नियमित वृद्धि देखने को मिली है, आज भी ये स्थिति बनी हुई है। भारत में शहरीकरण की स्थानिक विशेषता क्या रही है? तो ये स्वरूप में स्थानीयकृत रहा है। अगला प्रश्न है कि dynamics of a rural society किसकी कृति है? तो यहाँ पे अब आप लोगों का क्या ऑप्शन था ये आप लोग खुद सोचिएगा। करेक्ट आंसर जो है इसमें रामकृष्ण मुखर्जी जी हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, अगर आप लोगों का सही ऑप्शन रहा है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप लोग जरूर याद रखिएगा। Dynamics of a rural society जो है वो रामकृष्ण मुखर्जी के द्वारा लिखा गया है।
अगला क्वेश्चन है कि यह किसका कथन है कि जाति अपने भीतर वर्ग तत्व समाहित किए हुए है तथा वर्ग की अपनी सांस्कृतिक अर्थात जाति विषयक जीवन रीति है, अतः विश्लेषण के लिए भी दोनों प्रणालियों को आसानी से अलग नहीं किया जा सकता है। यहाँ पे जाति और वर्ग को एक ही सिक्के के दो पहलू के रूप में मानते हैं और ये कथन जो है वो के एल शर्मा के द्वारा कहा गया है, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, इंट्रोड्यूसिंग एशियन सोसाइटी, ये बुक जो है वो बृजराज चौहान के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न है कि यह कथन किसका है कि दक्षिण भारत में एक परिवार विवाह संबंध द्वारा पहले से विद्यमान संबंधों को और भी सशक्त बनाता है, जबकि उत्तर भारत में एक परिवार एक बिल्कुल अलग समूह के लोगों के साथ संबंध स्थापित करता है जिनके साथ वह पहले से जुड़ा हुआ नहीं है। तो ये कथन आखिर में किसके द्वारा कहा गया है? ये कथन मैंडल बॉम के द्वारा कहा गया है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। ऐसा हो सकता है कि आगामी एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन पूछ दिए जाएं या फिर यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है। भारत में परिवार की संयुक्तता की क्या विशेषताएं हैं? तो यहाँ पे संपत्ति की सहभागिता होती है जॉइंट फैमिली में, सहनिवास सब लोग एक साथ निवास करते हैं, सहभोजिता सब लोग एक साथ भोजन करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर उपयुक्त सभी है। तो दोस्तों ये कुछ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन थे जिसमें आप लोगों को कुछ इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स भी मिले, कुछ कॉन्सेप्चुअल बेस्ड भी क्वेश्चन थे। आ, उम्मीद है कि आप लोगों को जो मैं ये क्वेश्चन बना रही हूँ उससे ज़रूर कुछ लाभ होगा और यदि आप लोग इससे थोड़े भी लाभान्वित होते हैं तो आप लोग लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, अपने दोस्तों में भी शेयर करिए ताकि आपके दोस्त लोग जो हैं, जो सहपाठी लोग हैं, वो लोग भी इसका जो एक बोलें कि फ़ायदा बोलें या ये बोलें कि इस अवसर को वो लोग भी उठा सकें इसका लाभ। तो इसलिए आप लोग अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर किया करिए। धन्यवाद।